आज अब देखने जा रहे हैं Hospital Pharmacist, PhD का second question या second important topic जिसका नाम है ability of pharmacist Hospital Pharmacist के क्या-क्य abilities है उसको क्या-क्य जो work है वो उसके अलग-अलग areas उसको कहा काम आ सकते है या कौंचे काम उसको आने चाहिए He is ever two. मतलब क्या क्या उसों कर दें, आना चाहिए. यह टॉपिक हम लोगा देखने बाले है. उसके पहले हमनों एक short लिए लिए देते हैं कि पिछले lecture में हमें क्या डिसकस किया था. पिछले lecture में हम लोगों ने डिसकस किया था Hospital Pharmacy की Definition और उन्हें देखे थे उसके objectives और उन्हें देखा था function. Definition को इपर आपको मैं repeat करके बता रही हूँ. Hospital Pharmacy Service Department. यह क्या है? एक service department है. जो क्या करती है? Receive करती है, supply करती है, displace करती है. Right time at minimum possible cost to inpatient and outpatient under supervision of registered pharmacist. यह हम लोगे definition में देखा था. तो इसके साथ अब हम देखने चाहरे है हमारा आज का topic जो है ability of pharmacist. Ability of pharmacist के उपर सबसे पर आपको बता दूँ कि question आता कैसा है. सबसे पर को कहते है कि enlist all the abilities. यहां पर आपको देख लोगे मैंने total 6 point लिखे हैं. 6 point मैंने लिखा है, सबसे पराव देखी है आपको familiar लिखा है technical ability, फिर मैंने लिखा है, administrative ability, फिर मैंने लिखा है, health functioning ability, फिर मैंने लिखा है research ability, teaching ability फिर मैंने लिखा है, having to do a job. इस तरी के C2 में जो abilities हैं एक बार आपको दूएंगे कि enlist करो और explain करो फोई भी एक दूएंगे को. ऐसा 3 हाप पर चार्मा का कुशन बनता है, long कुशन बनता है और उसके अपड़े मिए आपको उसको सवर करना पड़ेगा. तो सबसे पहले हम देखनेते हैं पहली ability और सबसे पहले देखनेती क्या इसको सबसे मेरे दोर हैं जो उसको perform करते आना चाहिए. Technical ability में सबसे पैदा है कि Hospital Pharmacist. Hospital का जो Pharmacist कहता है इसको बहुत भी अच्छा knowledge होना चाहिए. Adway का मतना बता है absorption, distribution, metabolism and execution. जो भी drug, medicine उसके pharmacy में available है उसके बारे में उसको पता होना चाहिए या उसका reference उसको निगाते आना चाहिए कि how the drug will absorb, कैसे absorb होने वाली है, कैसे distribute होने वाली है, metabolism क्या है और उसका expression क्या है. यह सबसे पहला point है CP therapy, hospital pharmacist, hospital pharmacist जो है उसको बहुत ही thorough knowledge होना चाहिए, बहुत ही अच्छा knowledge होना चाहिए, P&T का, P&T का मतना है pharmacological and toxicological, जो pharmacological का मतना है therapeutic effect, जो drug है तो कौनसा effect शो करने वाला है, toxicology का मतना है, क्का सी toxicity, या क्या side effect हो सकते है, या क्या adverse drug reaction से पहुनी सकती है, इसका भी knowledge उसको पता होना चाहिए, ना third is pathophysiology, उसको pathophysiology का भी बहुत अच्छा knowledge होना चाहिए, जब हम SCP चक्रत का subject पढ़ने वाले हैं तो इसमें एक topic हमारा disease का भी है, various disease के pathophysiology, उसके sign के है, उसके symptoms के है, कौन से precaution लेने हैं, ये सब का उसको बहुत ही अच्छा knowledge होना चाहिए, side by side, patient care techniques भी उसको अच्छे से पता होनी चाहिए, क्योंकि वो इक hospital pharmacist है, वो hospital में काम करने वाला है, तो उसको बहुत ही फ़रो knowledge होना चाहिए, किसका जिसका, P&T का, orthophysiology का, patient care techniques उसको आने चाहिए, now third thing, क्या है, manufacturing और dosage form, कैसे dosage form बनाया जाती है, pharmacist जो रटार है वो first year, second year की सिनाबस में, PH1 में, PH2 में, कई सारी formulation को कैसे बनाना, कैसे उसको create formulation कैसे prepare के लिए सारी चीज़े को पढ़ता है, तो इसका knowledge इसको यहां पर apply करना है, जो भी उसमें पढ़ाई किये, उसका knowledge इसको इदर apply करना है, तो manufacturing में बोसे stock पता होना चाहिए, sources पता होना चाहिए, यह कहां से वो आपको procure करने को आसानी होगी, जो कि काम cost में और आपके benefit cost में आती है, Now the fourth one, Testing of raw material, अगर किसी pharmacist की महाँ पर job है, appointment, manufacturing section में, production department में होगा ही है, तो raw material को कैसे test करेंगे, handling कैसे करेंगे, यह सब चीज़े उसको आनी चाहिए, testing of raw material को करते आना चाहिए, जब testing कर रहे हैं, तो different type instrument भी handle करने परते हैं, वो उसको अच्छे से आना चाहिए, जैसे कि HPLC, HPTLC, pH meter, यह सब का handling इसको proper तरीके से आना चाहिए, Now the fifth number पे है, उसको knowledge होना चाहिए about the storage and serenity of drugs, जब pharmacist अगर वहां pharmacy में ताम कर रहा है तो expiry है, self-right कितना है, storage कि स्टरीके से करना चाहिए, ultra-ग ऐसी light resistance लगी है, light के exposure में नहीं आना चाहिए, कुसी को dark करना पड़ता है, यह साही चीज़े उसको समझना है, और यह चीज़े उसको अपने काम कर बसमें apply कर रहा है, now next six number पे है, ability to perform P&P experiments, अगर किसी फार्मसिस की जो duty है, वो अगर clinical trials में या clinical pharmacist के रूप में हो जाती है, तो उसको P&P के experiment जो आईबल्स के उपर, drug के actions रहते हैं, उसको पढ़ना, उसको interpret करना, उसको conclude करना, यह सब ability to perform P&P experiment का part है, ठीके अभी हमने देख लिया, technical ability, कौन से कौन सी बाते है, जो technically all over the, मैं collect कर विच्छे आपांटे का असे बढ़ा है, exam में कोशन आ सकता है, राइटी technical ability of hospital pharmacist, आपनी यह शेक लाइट अचा से लिखने हैं, अगला जो है, वो है, administrative ability, administrative ability का मतलब, मैंने इसने परे भी आपको बता रहे है, कि administrator का मतलब क्या होता है, administrator का मतलब होता है, boss, अगर उसको HOD की रूप में आपर job मिली है, तो वो कैसे काम करेगा, कौन सी कौन सी बाते है, यह उसको अच्छे से आने चाहिए, तो hospital pharmacies should have the knowledge about organization, जिस भी organization में उसको job मिली है, उस organization का उसको अच्छे से knowledge होना चाहिए, organized मतलब किस तरीके से वहाँ पर काम किया जाता है, कौन सी department कहां placed है, channel and distribution क्या है उस department के, अगर कोई चीज बहाँ पर आ रही है, वो items आ रहे हैं, तो वो किस तरीके से step by step करते हुए, pharmacy में आने वाली है, यह channel and distribution का पार्ट है, जो अच्छे से पता होना चाहिए, now next second है, वो जो pharmacist है, pharmacist क्या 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 planning, budgeting, उसको planning करते आना चाहिए, अगर वो pharmacist, shop में रहे, या hospital pharmacy में join हुआ है, तो उसको planning करते आना चाहिए, budgeting करते आना चाहिए, planning का मतलब क्या होगा, कि कौन सी medicine मेरे पास है, और कौन सी demand में रहने वाली है, budgeting मतलब कि, इतना इतना मेरा budget है, मेरे बजट में रहके काम करना है, over budget day करने का है, inventory control, inventory control का मतलब होता है, कि आपने कितना items बनवाया है, और उसमें से कितना big गया है, कि कि आबब और जाबब, इसको कहते है inventory control, और उसके बाद में cost effectiveness परना देना है, record maintain करके रखना है, और auditing, यह बहुत जादा जादी है, auditing का मतलब होता है, साल लोग में किया गया financial जो भी ailing, उसको उन देंगे auditing, ठीक है तो यह हुआ administrative ability of pharmacist, जिसको आपको अच्छे से समझना है, now the third one is manufacturing ability, नाम से यह समझेंगे, manufacturing का मतलब क्या होता, manufacturing मतलब production department में अपर pharmacist की, जो यूदी लग नहीं है, या उसको का महाँ पर मिला है, तो उसको क्या क्या करते आना चाहिए, सबसे पहले अगर parental department में उसके कही है जोग तो, he or she able to work in manufacturing of SVP and LBP, उसको अच्छे से knowledge होना चाहिए कि SVP और LBP किस तरीके से produce किये जाते हैं, किस तरी से formulate किये जाते हैं, उसमत formulation जरूरी नहीं है, parenting में ही, department में ही लगने बारी में जोग law and language का भी formulation and interpretation of various usage form का भी उसको बहुत अच्छा knowledge होना चाहिए Similarly is not knowledge of raw material, cost and source और इसको निशाभी के इसको मैं बता रही हूँ, अगर production department में वहाँ पर available है, तो उसको पता रहना चाहिए particular machine को कैसे operate किया लगा है, कि 1st year में PH1 में इस level में है इसलिए उसको पता रहना चाहिए installation of equipment कैसा होता है यह size है, manufacturing activity में आता है तीनों पांट आपको समझ में आए पैला लेगा रहे है कि SVP और MVP का में पच्छिन आना चाहिए दूसरा लिखा है कि other than parent जो दूसरे dosage form है उसको formation and preparation भी करते आना चाहिए और उसके बाद में है knowledge of raw material उसका source क्या है उसका cost क्या है और इस traditional equipment यह साब चीज़े उसको better तरीवे से करते आना चाहिए हर एक चीज़ किरे किसी attendance या किसी help की ज़गत नहीं हुचे उसको पूरी चीज़ का या पूरे हर एक work का knowledge होना चाहिए यह उसकी अन्यवगी का part है ना इस research एक है वहां पर फार्मासिस अगर काम कर रहा है तो वहां पर कई साहरे research प्रोजेक्ट चलते रहते हैं ऐसे research project में उसको participation करना है अज यह से चाहता है medical staff को जो doctors ऐ senior doctors है उसको अच्छे से participate करना है और पंड़क करते आना चाहिए various pharmaceutical research programs एक वांको फिर से बता रही हूँ अगर research activity हम pharmacist की देख में जा रहे है तो हमको सबसे पहले यह द्यांदर रखना है कि अगर senior doctor canber में काम कर रहा है जिनके बहुत सरी clinical research के project चलते रहते है ऐसे product project को उसने assist करना है साइमा देनी pharmacy pharmacist की researches उसको खुक्तो पंड़ करते आने चाहिए अगर वहां पर उसके बादी इंप्रेस में फासिलिटी अविलेबल है तो उसको वह procure करते आने चाहिए बहुत करते आने चाहिए बहुत की ग्राप करते आने चाहिए second है able to establish data डाटा में स्यार करते आना चाहिए कितनी भी research करते कर रहा है तो यह जो research है इसको data ने convert करते आना चाहिए convert करने के साथ-साथ उसको patient का participation भी हाबर helpful रहेगा अब third है able to collect appropriate data अब चो data उसे establish कर लिया research में participant कर लिया data establish कर लिया आप लोगो कह रहा है कि data आदिया जी data जो है इसको appropriate तरिके से interpret करना इसको interpret करना और साथ ही इससे एक definite conclusion कर पहुचता यह भी pharmacist का तहाम है research ability के अंदर आता है ठीक है अब में क्या दिखा establish the database database to establish कर लिया after that उसको क्या है जी collect appropriate data सब्सक्राइब करो उसको interpret करो और फिर उसके अंदर करना रहा है conclusion तक पहुचला है यह होगया research ability का part now the fifth one is teaching ability teaching ability भी देख रहेंगे और विसकों हम दूसरे शक्तों में academic ability भी कहते है सबसे पहला point में pharmacy is able to train junior सिखाना है teacher क्या करता है teaching ability क्या करेंगे यही जी जी फार्मसिस्ट is able to train junior junior फार्मसिस्ट को train करते आरा चाहिए साथ में able to बंडग उसको बंडग करते आरा चाहिए CPE प्रोग्राम उससा फुर्फों समझेगे continuous education program यह भी एक training program की जैसा ही होता है जिसमें junior pharmacist participant करते है और senior pharmacist to pharmacy professional की और इसके बारे में over-off चालतारे रहेते है जिसको करते है continuous education program माम भी थार्ड he or she should be able to वो able to होने चाहिए coordinate and believer lecture उसको lecture देते आना चाहिए अब यह जो है default की basis पर नहीं होगा जो outcome है specialized है पर है तो pharmacist इसलिए उनको teaching and academic ability भी होनी चाहिए कहाँ पर lecture deliver करेगे seminar होगे webinars होगे और different conferences होगे यहाँ पर उसको बहुत अच्छे तरिके से lectures deliver करेगे अच्छा ही यह पार्ट होगया teaching ability करेगे Now the last one ability to control अब यह control माली ख़रे दिए अगर pharmacy बड़ा hospital है he or she able to develop quality assurance program quality assurance program का मतलब का मतलब का जो भी activity महाँ पर की जा रही है उसको बहुत भी अच्छे से वो महाँ पर अच्छे से डेलफ कर सके ताकि उसके जुनियर्स जायर को उसके ही बताएगी चीजों को अच्छे से follow कर सके control उसका अच्छा रहेगा तो आने वाली junior pharmacist भी उसको ही follow करेंगे और जो system है वो perfect होता जाएगा second है able to control program जो भी programs हो रहे है अगर जो भी activities हो रहे है उसका order होना चाहिए अगर कुछ illegal activities हो रही है stop इतना बता है और आरा रहा है इतना यहां पर अगर उसको mal practice हो रही है कुछ गढ़बर तिक्री है तो ability to control इसको महाँ पर boss बन कर जो activities है उसको monitor करना है और अगर कुछ illegal हो रहा है तो उसको control अपना भी है और third है distribution of drug in hospital यहां पर जड़बर हो सकती है stop आ रहा है, patient को नहीं दिर रहा है को बही के बही बही बहाँ जा रहा है तो ऐसे मंत्रक इसको रोपने के विए उसका control बहुत ज़ादा जरूरी है third है able to check inventory of drug यहां पर जो उसका control होना चाहिए कौन से drugs या कौन से आइटम आ रहा है और कितने आइटम बहार patient तक पहुँच रहा है यह सब भी थारों होने जो और थारों control उसका होना चाहिए otherwise, जो और system है वो flexible रहेगा बहाँ पर कुछ भी जो भी प्रॉपर तरीके से नहीं होगी और हमारा जो में उद्देश है patient care का वो flexible हो जाएगा जो कि हम कभी भी नहीं चाहिए hospital pharmacist की में जिम्मेदारी है कि उसको patient care के लिए काम करना है इसलिए हमने सारी abilities पढ़ी है और इसलिए हमें सारे conscious से नहीं किसे पढ़ी कि कौन से कौन से department और उसको क्या क्या करते आवाज चाहिए एक short review दे रहे हूँ hospital की pharmacist की ability में हम लोगोंने क्या देखा हमने देखा technical ability first देखा हमने administrative ability और देखा management training ability और देखा research ability और देखा पीची specialist तरीके साहेगा analyst all the ability of hospital pharmacist जित्रे headaches लेकिए यह headaches को आपको analyst करना है और किसी भी एक O आपको elaborate करने लिए पूछ सकते हैं वो पूछ सकते हैं यह technical ability to explain करो, वो पूछ सकते हैं teaching ability to explain करो इन इश्रे में से कोई भी एक elaboration के लिए आएगा लो पूछ से अपूजी सबसेते हैं Thank you